हेलो, कैसे हो आप सब? Gulab Jamun कैसे पसंद है कमेंट करके बताओ। आज Gulab Jamun की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और हम इसमें मावा का यूज़ नहीं करेंगे। अब मावा नहीं यूज़ करें तो उसकी जगह कुछ तो चाहिए ना, उसकी जगह हम यूज़ करेंगे मिल्क पाउडर। ठीक है, तो चलो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई में दो चम्मच देसी घी डालो और एक छोटे कप से दूध डालो और एक बड़े वाले कप से मिल्क पाउडर डाल दो। ठीक है, और इसे अच्छे से मिक्स करो। ठीक है, लम्स नहीं पड़ने चाहिए। और ये सारा प्रोसेस ना बिल्कुल लो फ्लेम पे करना, बिकॉज़ हाई फ्लेम पे करोगे ना तो जो हमारा डो रेडी होगा ना वो बहुत टाइट हो जाएगा, तो हमारे Gulab Jamun बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। ठीक है, इसलिए लो फ्लेम पे ही करना सारा काम। मिक्स करते करते ये एक डो जैसा बन जाएगा। जब ये डो बन जाए तो गैस बंद कर दो और इसे निकाल लो। अब इसे ना हाथों से रब करना है। आप जितनी देर रब कर सको ना उतनी देर रब करना। आप जितने ज़्यादा देर तक रब करोगे ना उतने ज़्यादा सॉफ्ट Gulab Jamun बनेंगे हमारे। ठीक है, फिर जब आपको लगे कि ये बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट सा हो गया है तब उस स्टेज पे हमें इसमें थोड़ी सी इलायची ऐड करेंगे और दो चम्मच मैदा। ठीक है, और फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद जब हमारा सॉफ्ट सॉफ्ट सा डो रेडी हो जाए बिल्कुल, तो इसे डिवाइड कर लो आपको जितने पार्ट्स में चाहिए। फिर इसके छोटे छोटे बॉल्स बना लो। अब आते हैं हम अपने चाशनी के पार्ट पे। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे दो कटोरी, नॉर्मल कटोरी होती है ना घर पे, उससे दो कटोरी मैंने पिसी हुई चीनी डाली है और उसका डबल पानी। ठीक है, पिसी हुई चीनी इम्पॉर्टेंट नहीं है, आप नॉर्मल चीनी भी डाल सकते हो, मेरे पास थी तो मैंने ये यूज़ करा है। ठीक है, और हम इसे अच्छे से बॉयल होने देंगे। देन जब हमारी चाशनी बॉयल हो जाए हमें इसमें ऐड करना है थोड़ा सा केसर और थोड़ी सी इलायची। ठीक है, केसर से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसलिए मैंने ऐड करा है, अगर आपके पास नहीं हो तो छोड़ देना। ठीक है, फिर मैंने इसमें ऐड किया वन टेबल स्पून मिल्क। दूध डालने से क्या होता है ना, जो हमने चीनी डाली है ना उस चीनी का सारा डस्ट आप जिस कंटेनर में बना रहे हो ना उस कंटेनर के ऊपर आके कलेक्ट हो जाती है, तो हमें इसी डस्ट को ना निकाल देना है। इससे क्या होता है ना, हमारी चाशनी और भी ज़्यादा अच्छी बनती है। चाशनी को हमें 15 मिनट्स के लिए लो फ्लेम पे कुक करना है। उसके बाद जब हमारी चाशनी थोड़ी सी स्टिकी स्टिकी सी हो जाए तो गैस बंद कर दो और इसे ठंडा होने के लिए रख दो थोड़ी देर। ठीक है, तब तक जो हमने अपने Gulab Jamun बनाए ना उसे कर लो डीप फ्राई, जब तक वो बिल्कुल गोल्डन ब्राउन से नहीं हो जाते। ठीक है, और Gulab Jamun को डीप फ्राई करते समय ना एक बात का ध्यान रखना, इसे ना बहुत ज़्यादा गर्म तेल में नहीं डालना है। ठीक है, इसे बहुत ही हल्के गर्म तेल में डालना है, नहीं तो अगर आप बहुत ज़्यादा गर्म तेल में डालोगे ना तो ये फट सकते हैं। ठीक है, और इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे ही हमें डीप फ्राई करना है ताकि जो हमारे अंदर का मटेरियल है ना वो अच्छे से कुक हो जाए। उसके बाद अपने Gulab Jamun को चाशनी में डालो और इसे दो घंटे तक छोड़ दो, जब तक कि जो हमारे Gulab Jamun है ना वो अच्छे से चाशनी को एब्जॉर्ब नहीं कर लेते। उसके बाद इसे खाओ। Gulab Jamun का मज़ा ना गरम गरम खाने में। वैसे आपको Gulab Jamun कैसी पसंद है, गरम या फिर ठंडा, कमेंट करके बताना।
एनीवेज, ये देखो हमारे Gulab Jamun कितने सॉफ्ट बने। So guys, this Diwali try this recipe और कमेंट करके बताना आपको कैसी लगी बिना मावा वाली Gulab Jamun. ऑल्सो वीडियो पसंद आई तो लाइक करो, शेयर करो।
और हाँ, ऐसे और फूड वीडियोस के लिए मेरे चैनल को Subscribe कर दो। See you in the next video. Till then bye bye.